चुनाव सामने है, ऐसे में सरगर्मियां अपने मुकाम पर है और बात rajsthan की हो तो क्या कहना। जी हां, हम बात कर रहे हैं rajsthan की राजधानी जयपुर से मात्र छः किलोमीटर दूर ऐतिहासिक आमेर की, जहां चुनावों की तपन देखने को मिल रही है। लेकिन जब दस्तक टीवी ने ग्राउंड रिपोर्ट पर जायजा लिया तो मौके पर जो भी बातें सामने आईं वो वाकई चौंकाने वाली थी। जो वो डाटा आंकड़े के पटल पर आए, ऐतिहासिक आमेर जहां महलों ने अपनी खूबसूरती दर्ज करा रखी है, वहां के विकास की जब समीक्षा की गई तो हम हैरान हो गए। आमेर ना सिर्फ मुख्य धारा से कटा हुआ है, बल्कि यहाँ की सड़कें, पानी और शिक्षा का हाल बदहाल है, जहाँ सारे जनप्रतिनिधि आमेर को ठगने का काम करते रहे हैं। लेकिन ऐसा एक चेहरा जो सियासत की पटल पर बिल्कुल नया है, राजनीति की पर्दे पर बेईमानी से परे है और अब तक के बाहरी उम्मीदवारों की फहरिस्त से विशुद्ध स्थानीय है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आमेर के om prakash saini की, जो जनता की समस्याओं के लिए चप्पे चप्पे उनकी तलाश कर रहे हैं और लोगों को ये यकीन भी दिला रहे हैं कि आप साथ दीजिए। आमेर की सियासत और ऐतिहासिकता दोनों को एक नया आयाम देंगे और पानी के लिए जंग, भ्रष्ट सिस्टम के खिलाफ युद्ध जमकर लड़ेंगे, क्योंकि बात हमारे आमेर की है। सियासी माहौल में om prakash saini की ये वादा हमें कहीं ना कहीं एक उम्मीद दिलाती है। Bureau report, Dastak TV, Rajasthan.